exercise 2.2 question number one find the zeros of the following quadratic polynomials and verify the relation between zeros and coefficients सबसे पहले हम क्या करेंगे 8 को 1 के जो x करके आगे जो coefficient है उससे multiply करेंगे इसको multiply करके 8 आगे अब हम 8 के factor factor देखेंगे एक के factor होंगे 4 to the 8 and 8 1 to 8 अब हम सबसे पहले चक करेंगे कि इसमें plus या minus करके 2 किसमें आ रहा है तो इसमें तो आ जाएगा इसमें नहीं आएगा तो फिर हमें हमें यह नहीं चाहिए और यहां पर x है तो यहां पर भी x कि दिए और हमें माइनस 2x तो यहां पर माइनस और यहां भी plus plus minus minus और जो 4 मैंस 4 में से 2 माइनस प्लस करेंगे तो हमारे पास value आ जाएगी और जो यह माइनस 2x है इसकी जगर पर माइनस 4 प्लस 2x लिग देगे अब इसमें से हम x को मुल लेंगे तो यहां देगे x माइनस 2 और यहां से 2 को मुल लेंगे तो यहां देगे x माइनस 4 यहां 4 आएगा तो आए अए एक प्लस 2 और एक्स मैनस 4 आएगा एक प्लस 2 को 0 कोईकोल तो यहां से एसकी वीज़ेवगी माइनस depl flare वर एक्स माइनस 4 को 0 को रहें है तो यहां से एक्स की वाणलियों के 4 और और जो यह हमार पास X की दो वेल्यू आई है इसी को हम जीरोस होते हैं तो इसको जीरोस को मैसे भी लिखेंगे जीरोस ओफ पोलिनोम अलफा एकोल टो मैनर्स टू एंड वीटा एकोल टो फूर उसके बादा कोशने वोला कि वेरिफाई दा रिलेशंचिप प्रवीन जीरोस और कोफिशन अभी हम वेरिफाई भी गरना है आ कि सबसे पहले हम करेंगे प्रडक्त अवजिरू सम जिरूस को गारिए समोफभ जिरूस सम और फोलेंगे माइन эта कोफिशेंट ओफ कोफिशन और एक्स कै- X upon coefficient of X square, X square, sum of zeros means alpha plus beta equal to minus B upon A, अगर यहाँ से में compare करेंगे, यह हमारी quadratic equation, AX square plus BX plus C, और जहाँ A की वेड़ी है, 1, और B minus 2, and C minus 8, alpha, alpha मार यहाँ था, minus 2, plus beta यहाँ था, 4, equal to minus ka minus, और B की वेड़ी है, यह, minus 2 upon A, A equal to 1, इसको solve करके आएगा 2, और यहाँ से इसको solve करके आएगा 2, तो यह sum of zeros हमारा verify हो गया, उसके बाद हम product of zeros निकले के, product of zeros, product of zeros, product of zeros को मैं ऐसे लेखेंगे, C upon A, means C equal to, यह constant of, upon A, coefficient of X square, means A, coefficient of X square, product of zeros, means alpha into beta, equal to C upon A, alpha की वेड़ी हमारे यह यह थी, minus 2, and beta, 4, C जो हमारा सा, constant की वेड़ी, minus 8, upon A की वेड़ी, 1, तो यहां सोल करेंगे, 4 to the 8, minus 8, equal to minus 8, और यह relation मारा verify हो गया, hence, verified, question number second, सबसे पहले हैं, constant term को, X square, K, coefficient से, multiply करेंगे, means 1, 4 आजाएगा, 1 को 4 से, multiply के, 4, और इसके factor बनेंगे, 2 to the 4, and 4, 1 to the 4, अब हम देखेंगे कि इसमें जो, यह coefficient है, S का जो coefficient है, प्लस या माइनस करेंगे कि किसमे आ रहा है, इसमें एकमणने माइनस करेंगे, तो यहा तो 4, प्लस बन फाइगा, यहा तो 4 माइनस री, तो यह तो नहीं होगा, और 2 प्लस 2, 4, तो हमें 4 यह हमиля है, तो यहां से माइनस मिल रहा है, यहाँपर S हे, तो इसके साद भी S लिगा रहेंगे, और यहां भी भी वेस And minus Communist has to do 2S 2S 4S हो जहाट 4S square minus 2S minus 2S plus 1 कि यहां से two s कोमन लेंगे और 很्off मैनस 1 और यहां से-1 common लेगे तो यहां पेने लेगा 2s-1 जब मंश общем लेगे तो 2s प्लस का हो जएगा और यह 플स मैंस का हो जएगा और 2s-1 एक बर common वाली value और 2s-1 एक बर ये उसके बाद हम 2s-1 को 0 के एकस होड़ाएंगे तो यहां से value यहां ऑगे 2s-1 2s equal to 1 s equal to 1 upon 2 और second में भी ऐसी 2s minus 1 equal to 0 s equal to 1 upon 2 अब सबसे बहले हम यह हमारा alpha होग alpha की value भी 1 by 2 और beta की value भी 1 by 2 बहले हम sum of zeros find करेंगे sum of zeros equal to alpha plus beta minus b upon a और product of zeros product of zeros means alpha into beta equal to c upon a यहाँ से अप्पेर करेंगे ax square plus bx plus c और यहाँ 4s square minus 4s plus 1 तो हमारे a की value 4 आ जागी b की value minus 4 और c की value 1 sum of zeros alpha equal to 1 by 2 plus beta equal to 1 by 2 minus b equal to minus 4 upon a a equal to 4 sum नेने पर यहाँ पर आजेगा 4 और उपर value आजेगी 2 और यहाँ पर minus minus plus और 4 by 4 यहाँ a की value 4 और b की value 4 यहाँ 2 आएगा 2 से 2 कैंसल 1 4 से 4 कैंसल 1 तो sum of zeros हमारा verify होगा उसके बाद पर प्रड़क्ट उफ जिरोस प्रड़क्ट उफ जिरोस में alpha equal to 1 by 2 into beta equal to 1 by 2 c c equal to 1 and a equal to 4 यहाँ भी 1 by 4 और 1 by 4 यह relation हमारा verify होगा क्वेशन नमर थर्ड पहले हम इसको quadratic equation की form में लिख लें के ax square plus bx plus c की form में means x square वाली term पहले x square term क्वेशन से मल्टिप्लाइ करेंगे तो यहाँ पे value आएक एटीन और एटीन के और जो 7 और माइनस का है तो हमें यहाँ माइनस टेही है यहाँ पर प्लस टेही है क्वेशन करेंगे तो माइनस का सवना रेगा और यहाँ माइनस 7 x की जगापे माइनस 9 x plus 2 x 6 x square माइनस 9 x plus 2 x माइनस 3 यहाँ से 3 को मल लेंगे और x को मल लेंगे तो अंदर राएज़ेकर 2 x माइनस 3 प्लस 1, 1 को मल लेंगे तो यहाँ पर राएज़ेकर 2 x माइनस 3 3 x plus 1, 2 x माइनस 3 एक बार 3 x plus 1 को 0 के एकोल रखेंगे 3 x इकोल टो माइनस 1, x इकोल टो माइनस 1 अपोन 3 यहाँ से 2 x माइनस 3 इकोल टो 0, 2 x इकोल टो 3, x इकोल टो 3 बाए 2 तो हमाएज अलफा की वैल्यू आगे, माइनस 1 बाए 3 और बीटा इकोल टो 3 बाए 2 अब हम सम आगे, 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 सम आगे plus beta equal to 3 by 2 minus b equal to minus 7 upon a equal to 6 यहां से लस्म देंगे 6, 2 को 1 से मुटिपले किया, minus 2, 3 को 3 से मुटिपले किया, 9 minus minus plus 7 by 6 9 में से 2 को माइस करेंगे, तो यहां 7 by 6 और यह 7 by 6 sum of zeros verify हो गया, उसके बाद हम करेंगे product of zeros product of zeros means alpha multiply beta equal to c upon a alpha equal to minus 1 by 3 beta equal to 3 by 2 and c equal to minus 3 and a equal to 6 3 cancel, यहां गया, minus 1 by 2 और यहां 3 से 6 cancel, यहां गया, minus 1 by 2 और यह 6 cancel, और यह 1 by 2 तो यहां पना गया दोह, यहां प्लस एड, यहां प्लस एड, यह 1 by 1 by 4 4 इदर जाके एक बार 4 u को 0 के एकोल रखेंगे तो यहां से u की value आजेगी 0 और एक बार u प्लस 2 को 0 के एकोल रखेंगे तो यहां से u की value आजेगी minus 2 तो alpha हमा रहा हो गया 0 and beta equal to minus 2 sum of zeros alpha plus beta equal to minus b upon a alpha equal to 0 plus beta equal to minus 2 minus b यहां से हम इसको compare करेंगे तो ax square plus bx plus c equal to 0 और यहां पर यह value है 4u square plus 8u और यह constant हम अपनी तरस जरो लिखेंगे यहां पर a की value 4 b equal to 8 and c equal to 0 b equal to 8 and a equal to 4 0 plus minus 2 minus 2 and force 8 cancel minus 2 the sum of zero or product of zeros product of zeros यह गामरस c upon a alpha into beta equal to c upon a alpha equal to 0 and beta equal to minus 2 c c equal to 0 upon a equal to 4 0 plus 2 multiplied by 0 और यहां पर यहां पर यहां पर 0 और sum of zeros और product of zeros verify हो गया कुछ नमर्वन फिफ्ट पार्ट इसको हम as t square minus 15 को हम ऐसे लिख लेंगे root 15 का whole square तो यह a square minus b square की identity बन जाएगी तो इसको हम ऐसे लिख लेंगे a plus b a minus b इसको हमने ऐसे इसलिए लिखा क्योंकि square से root cancel हो जाएगा और हमारे पास यह 15 जाएगी एक बार हमने इसको t plus root 15 को 0 को equal रखा तो यहां से हमें t की value आगे minus root 15 और t minus root 15 को हमने 0 को रखा t equal to root 15 इस alpha equal to minus root 15 and beta equal to root 15 now sum of zeros sum of zeros zeros alpha plus beta equal to minus b upon a अगर यहां से compare करेंगे ax square plus bx plus c तो यह हजाएगा t square minus यहां पर x यह वली term नहीं है x वली तो हम इसको लिख लेंगे अपनी दरफ से 0t minus 15 तो यहां से प्लस मैनस मैनस 0 0 यह हमार समों 0 उसके बार प्लस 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 में प्लस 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 करेंगे 15 और यह मैनस का और यह मैनस प्लस हैंस वरिफाइड प्लस नेक्सट पाड्ट 4 को पहले 3 से मुल्टिप्लाई करेंगे तो यहां पर 12 और 12 के फेक्टर 6 coração 12 4 & 3 यह एक साधिव legitim studies उसके आउब टो खरिए едर प्लस x हां में माइने सही सब्सक्राइब देगे 3 आउब फिल 2017 मैंने साधिय। सब्सक्राइब फ़र टो मैनस 4x प्लस 3x मैनस 4 इसमें से x को मन लेंगे तो ये वैल्यू आजेगे माल पास 3x मैनस 4 और यहां से 1 को मन लेंगे 3x मैनस 4 3x मैनस 4 x प्लस 1 एक बार इसको हमने 0 के एक रखा then 3x मैनस एक एक रख एक 4 x एक रख एक रखा then alpha एक रख और 4 के एक रखा अब में sum of zeros find करेंगे sum of zeros इक्वल तो अल्फा प्लस पीटा मिनस माइनस बी अपॉन ए यहां से कंपेर करेंगे 3x स्क्वेर माइनस 1x प्लस 4 Ax स्क्वेर प्लस Bx प्लस C यहां से A की वैल्ड वाजी की 3, B की वैल्ड वाजी की माइनस 1 और C की वैल्ड वाजी की 4 अल्फा वाजी की 4, अल्फा उनस प्लस बीटा उनस वालिटा माजी की 4 4 minus 3, 1. 1 by 3 equal to 1 by 3. do product of zeros product of zeros alpha into beta equal to c upon a alpha equal to 4 by 3 and beta equal to minus 1 c equal to 4 and a equal to 3 C equal to 4 and a equal to 3 यहां से यहां पे मैंने से तो C की वैली मैंनस 4 C equal to minus 4 और यहां minus 4 by 3 equal to minus 4 by 3 यह हमार प्रड़क्ट अफ जिरो से वरिफाइड हो गया यह हमार प्रड़क्ट अप्रड़क्ट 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 अब हमें इतमें सम यह जो वैली दीजिए समों जिरो से sum of zeros means हमें alpha plus beta की value दीए 1 by 4 और तो यह value है यह product of zeros product of zeros means हमें alpha multiply beta की value दीए minus 1 तो हम alpha plus beta को यहां पे sum को s लिख लेंगे sum of zeros means 1 by 4 और यह product of zeros को हम लिख लेंगे minus 1 alpha plus beta को p से denote कर देंगे तो जो हमारी quadratic equation इनको sum of zeros और product of zeros को युद करके बनेगी वो बनेगी x square minus alpha plus beta x plus alpha into beta means x square minus p s x plus p अब इसको यूज करके हम अपनी quadratic equation नाएंगे x square का x square minus sum of zeros 1 by 4 x plus product of zeros minus 1 तो यह equation बनेगी x square minus 4 x minus 1 और 4 x यह हम ने रहेंगे तो 4 x square minus 1 x minus 4 यह हमारी quadratic equation होगी second question root 2 1 by 3 x square minus s x plus p x square minus sum of zeros root 2 x plus p 1 by 3 3 x square minus 3 root 2 x plus 1 यह 3 आजेगा और 3 को कॉमने लेंगे 3 x square minus 3 root 2 x plus 1 यह हमारी quadratic equation third part 0 and root 5 x square minus s x plus p यहापे s की value 0 and p की value root 2 x square हमने mention करना है हर question में s equal to sum of zeros and p equal to product of zeros minus s means 0 x plus root 5 means equation x square plus root 5 4 part 1 and 1 sum of zeros means s equal to 1 product of zeros means p equal to 1 तो यह हमारी equation हो जेगी x square minus s x plus p x square minus 1 x plus 1 यह हमारी quadratic equation 5th question 5th question 5th part minus 1 x 4 and 1 x 4 में समों 0 यह है means s equal to minus 1 x 4 and product of zeros means p equal to 1 x 4 means p equal to 1 x 4 x square minus s x plus p x square x square minus s equal to minus 1 by 4 x plus 1 by 4 x plus 1 by 4 x plus 1 by 4 4 x square plus x plus x plus 1 तो यह हमारी quadratic equation तो यह हमारी quadratic equation 5th part 4 x square plus x plus 1 यह हमारी quadratic equation 6th part 6th part 4 and 1 sum of zeros sum of zeros sum of zeros हमें यह है 4 और यहां product of zeros यह है यह है P equal to 1 then, quadratic equation x square ñ s x plus P x square – s equal to 4 x P equal to 1 यह वारी कोट्रेटी कुछी यह वारी एक साइची एक साइच 2.2 नश्ट एक साइच 2.3 थैंक फर वार्ची